Hello everyone, welcome back my YouTube channel family. आप सभी को राधे राधे, आदाब, खम्बा घड़ी, सत श्री अकाल।
और कालिया कहाँ गया?
कालिया कालिया।
अरे मेरे कालू, अरे मेरे मोहन, मेरा लड्डू, मेरा मोती चूर का लड्डू, किधर लेट आया मोती चूर का लड्डू?
मैया राधे राधे।
<laughs> लादे लादे।
एंड तीनों बच्चों को बहुत सारा प्यार करने के बाद अभी मैं निकल चुकी हूँ ऑफिस के लिए और ऑफिस जा रही हूँ husband के साथ। आ, उनका जो हमारे जो कोच हैं उनका कॉल आया है कि हम उनसे आके मिलें। तो मैं तो काफ़ी दिन में जा रही हूँ आज, क्योंकि ठंड की वजह से मेरा निकलना होता नहीं है। तो husband का तो आना जाना लगा ही रहता है ऑफिस पे, मैं कम जाती हूँ because हमारा सारा वर्क जो होता है वो ऑनलाइन ही होता है। और यहाँ पे देखिए कितनी सारी लेडीज़ हैं, ये सारी अपनी हेल्थ को अच्छा कर रही हैं, वेट लॉस कर रही हैं। तो यहाँ पे एक मिनी एच हो रही है, यानी हेल्थ प्लान हो रहा है यहाँ पे। और वहाँ से आने के बाद आ, हमने खाया है यहाँ से भुज्जी आलू और दाल डाल के मैंने मेथी की भुज्जी बनाई थी और एक मूली को काट लिया है आ, गोल गोल और दो रोटी निकाल ली है यहाँ पे। तो ये चावल और मक्का के आटे की मिक्स रोटियाँ बनाई हैं मैंने। तो मैं खाऊंगी अभी खाना, बहुत तेज़ वाली, अभी तो भूख लगी है।
हेलो गाइस, अभी इवनिंग का टाइम है और बच्चे आ गए हैं ट्यूशन से। हाय बोलो बेटा,
हाय, गुड इवनिंग।
गुड इवनिंग बोलो। देखो गुड इवनिंग बोल रही हैं। तो मेरी बेटियां बहुत अच्छी हैं। और ये देखो अभी ट्यूशन पढ़ के आई हैं और कार्टून चल रहे हैं डब्बे वाले, ठीक है। और इधर मेरा लैपटॉप ऑन है और मेरी मीटिंग स्टार्ट होने वाली है क्योंकि मैं एक फिट कोच हूँ, तो मेरी कोच क्लास स्टार्ट होने वाली है।
वैसे जितनी भी मेरी यूट्यूब फैमिली है अभी तो बहुत ज़्यादा नहीं है, और वैसे देखा जाए तो बहुत बड़ी भी है। वन थाउजेंड लोग कंप्लीट होने वाले हैं मेरी फैमिली में। तो आप लोग सभी जानते हैं, जो लोग मेरे blog देखते हैं आप सभी को पता है मैं एक लाइफ स्टाइल कोच हूँ। लोगों की लाइफ स्टाइल में बदलाव करा के, उनके खान पीन में बहुत सारे बदलाव करा के और कुछ न्यूट्रिशन ऐड कराने के बाद मैं उनकी फ़िटनेस में फ़िटनेस को पाने में हेल्प कर रही हूँ, वेट लॉस करने में, वेट गेन करने में एंड लाइफ टाइम अच्छा रहने में, फिट रहने में और रोगों से, बीमारियों से दूर रहने में। तो मेरा ये आ, मैंने बोला आपसे कि मैं एक फ़िट कोच हूँ, तो मेरा मॉर्निंग में, इवनिंग में आ, फिर फिट क्लब चलता है, जहाँ पे ट्वेंटी परसेंट रोल होता है वर्कआउट का एंड एट्टी परसेंट रोल होता है हमारे खाने पीने का। सुबह से शाम तक जो भी हम खाते पीते हैं बस वही हम लोगों को यहाँ पे सिखाते हैं कि आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। अगर आप अपने वेट को मेंटेन रखना चाहते हैं तो कैसे रख सकते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं।
आसानी से। और बहुत लोग आ, क्या करते हैं, वो लोग वेट लॉस करने के लिए जिम वगैरह में जाते हैं, बट वहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आपको नहीं आता है। आ, बहुत कम रिज़ल्ट आता है, बहुत ही फास्ट रिज़ल्ट नहीं आता है और कहीं ना कहीं हमारी जो मांसपेशियाँ हैं वो वीक हो जाती हैं ओवर वेट होने की वजह से, और कहीं ना कहीं हमें हार्ट की प्रॉब्लम भी हो जाती है। अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर वेट हैं और आप हार्ड वर्क कर रहे हैं या जिम वगैरह जा रहे हैं तो ये आपके लिए गलत है। आप अपने खान पीन में बदलाव करके ही अपना वेट लॉस आसानी से कर सकते हैं। तो मैं बस यही कुछ यहाँ पे बताती हूँ। तो आज का क्लब में मेरा बहुत बड़ा रोल है, मैं होस्ट हूँ आज क्लब में, और होस्ट तो मैं हमेशा रहती ही हूँ, बट मैं वीडियो शूट बहुत कम करती हूँ क्लब की। तो चलिए यहाँ पे एक रिजल्ट शेयर होता है, मैं सुनवाती हूँ थोड़ा सा आपको।
करके और जब डिसीजन लिया मैंने भी यहाँ से करीब सेवेंटी फाइव डेज के अंदर मैंने यहाँ से अपना टेन के जी फैट लॉस किया। तो क्लैपिंग कर सकते हैं आप मेरे रिजल्ट के लिए भी। और यहाँ से आज आज हम दोनों ने अपने आइडियल वेट को मेंटेन किए हुए हैं। पूरी फैमिली आज फिट हो चुकी है, जबरदस्त हो चुकी है। और इसके लिए धन्यवाद करना चाहूंगा अपने health coach महिपाल सर का कि मुझे इतनी शानदार कमेटी से परिचय कराया और इस कमेटी में रहते हुए आज मेरी पूरी फैमिली फिट हो चुकी है। तो अब आज समय आ चुका है न्यूट्रिशन क्लब का कि कैसे आप इस न्यूट्रिशन क्लब को ज्वाइन कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग आज देखा आपने कितने इंस्पायरिंग रिजल्ट मैं पूनम मैम ने सुनवाए और ऐसे डेली के इंस्पायरिंग रिजल्ट आपको सुनने को मिलेंगे इस क्लब के माध्यम से। और जैसे ही आप इस न्यूट्रिशन क्लब को ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले मिलते हैं आपको एक पर्सनल कोच।
तो सुना आपने, यहाँ से आ, आपको एक मिलते हैं पर्सनल कोच जो आपको गाइड करते हैं आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है।
और हम आ गए हैं अभी मार्केट में। तो मार्केट से हमें थोड़ा सा सामान खरीदना है, जैसे कि सब्जी वगैरह, दूध वगैरह।
तो क्या आप ज्वाइन करना चाहते हैं? अगर चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वगैरह और बच्चों के लिए थोड़ा सा गिफ्ट वगैरह। तो ये जो ब्लॉग आप देख रहे हैं ये अट्ठारह तारीख का है, जनवरी का। तो जो मेरी बड़ी बेटी है तो उसका बर्थडे है कल, तो उसके लिए हम यहाँ पे बर्थडे का थोड़ा सामान लेने में आई थी। और यहाँ पे बहुत ही प्यारे प्यारे गिफ्ट हैं।
जब भी मैं अपनी बड़ी बेटी को शॉप पे लेके
जाती हूँ इस वाली पे तो वो कभी कुछ मांगती है कभी कुछ मांगती है, और गिफ्ट दिलाने में मैं थोड़ी सी कंजूस हूँ, उसको पहले से थोड़ा कम गिफ्ट दिलाती हूँ, क्योंकि अगर मैं उसको ज़्यादा गिफ्ट दिलाऊँगी ना तो वो तोड़ देती है ले जाके। और ये देखिए ये है राम मंदिर, कितना प्यारा लग रहा है ना। तो आ, सभी की शॉप पे ये आ चुका है, जितने भी गिफ्ट के शॉप हैं सारी शॉप पे ये राम मंदिर आ चुका है। यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मिलती हैं वो सारी ब्रांडेड मिलती हैं, बहुत ही अच्छी शॉप है और क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है हर सामान की, तो इसलिए हम लोग ज़्यादातर यहीं पे ख़रीदने आते हैं। वैसे तो आज मैं बर्थडे का अपना सामान ख़रीदने के लिए आई हूँ, जैसे गुब्बारे हो गया और और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मोमबत्ती वगैरह, तो वो सारी यहाँ से मैं लेने के लिए आई हूँ। और मेरी बेटी जो है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती है जब उसका बर्थडे होता है, तो आप उसे कमेंट में हैप्पी बर्थडे ज़रूर बोलिएगा। और ये मेरी बड़ी बेटी है, आप जानते ही हैं, और छोटी बेटी मेरी घर पे है। तो मार्केट में मैं इसी को लेकर आई थी और बहुत अच्छा लगता है।
जब भी मेरे बच्चों का बर्थडे होता है तो मैं भी फुल कोशिश करती हूँ इनको खुश करने की, लेकिन फिर भी मैं अभी अच्छे से इनको खुश नहीं कर पाती हूँ क्योंकि इनकी डिमांड जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है और मैं अभी इतनी लायक नहीं हूँ कि मैं इनकी सारी डिमांड को पूरी कर पाऊँ। बट जितना भी हो पा रहा है बस सिंपल तरीके से ही मैं हल्का फुल्का सा इनका बर्थडे मना देती हूँ, केक वगैरह काट देती हूँ। वैसे तो इस बार केक काटने का भी कोई प्लान नहीं था मेरा, बट जो मेरी बेटी है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी तो मैं उसका दिल नहीं तोड़ना चाहती थी, इसीलिए मैंने सोचा चलो काट देते हैं केक। थोड़ी बहुत एक आध हज़ार रुपये अगर उठ भी जाएंगे तो कोई बात नहीं, आ, मेरा बच्चे तो खुश हो जाएंगे। और फिर मैं इसके लिए गिफ्ट यहाँ पे देखने आई थी, तो गिफ्ट में मैं इसको ड्राइंग के लिए जो स्केच कलर होते हैं अच्छे वाले, तो वो मैं यहाँ पे दिला रही हूँ इसको। और ये पेंसिल कलर भी दिलाए हैं मैंने इसको, लेकिन हमने आज सिर्फ उनका प्राइस पूछा है, पैसे हम कल लेकर आएंगे और तभी हम उनको यहाँ से परचेस करेंगे। और आज मैंने सिर्फ इसको देखाए हैं तो वो इसने पसंद कर लिए हैं, बट मैंने उनको शॉप वाले जो भैया हैं उनको बोल दिया है कि हम कल लेके जाएंगे इनको। तो आज पैसे मैं थोड़े कम लेकर आई थी बिकॉज़ कल लेकर आऊँगी पैसे, और भी थोड़ा सामान है और बालों के लिए हेयर क्लिप वगैरह वो लेकर जाऊँगी। और ये शॉप वाले भैया हैं जो हाथ दिखा रहे हैं इधर को, तो ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है तो ये आग जला के यहाँ पे ताप रहे हैं सभी, और बहुत ज़्यादा हाथ मतलब गल रहे हैं, बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही है, ठंड लग रही है बहुत ज़्यादा, तो इसीलिए। और ये यहाँ पे थोड़े से हंसी मजाक कर लेते हैं और बहुत ही अच्छे हैं, इनकी बाइक बहुत अच्छी है। यहाँ से मैं बहुत ज़्यादा सामान वगैरह ख़रीदती रहती हूँ, अपना जो मेरा प्राइवेट पर्सनल सामान होता है, तो इसलिए ये लोग जानते हैं यहाँ पे। और ये हैं सब्जी वाले, तो यहाँ से मुझे थोड़ी सी सब्ज़ी लेनी है। पत्ता गोभी बहुत टाइम से मैंने खाई नहीं है, तो मैंने सोचा चलो पत्ता गोभी भी ले लेते हैं। तो मैं भाभी की वीडियो शूट कर रही थी, तो भाभी कह रही थी नहीं यार मेरी वीडियो शूट मत करो। <laughs> और वैसे भी उनका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा था ठीक से। और गाजर बहुत ही अच्छी अच्छी गाजर भी रखी हुई है यहाँ पे। और मैंने उनको एक बड़ा और फूल दिया है। वैसे पत्ते वाली सब्जियाँ बहुत ही अच्छी होती हैं, आप भी ज़रूर खाया करिए। एंड गुड मॉर्निंग ऑल। ये अगले दिन का यानी 19 तारीख का ब्लॉग है, तो ब्लॉग मैं पूरा कर नहीं बना पाई थी उस दिन, तो छोटा रह गया था, तो मैंने सोचा दो दिन का मैं एक साथ में ही मिक्स कर देती हूँ। और यहाँ पे लड्डू गोपाल जी भी नहा चुके हैं और मेरी बेटियाँ भी दोनों नहा ली हैं। और यहाँ पे लड्डू गोपाल जी की, लक्ष्मी जी, गणेश जी की पूजा हो रही है, मंदिर में आशीर्वाद लिया जा रहा है, है ना। तो आज बर्थडे है, आशीर्वाद लेना तो बनता ही है, ये देखिए। <laughs> तो ये मेरी बेटी ना बहुत मतलब आ, आ, इस चीज़ को मानती है, पूजा पाठ को, तो बहुत अच्छी है, बहुत इज़्ज़त करती है सभी लोगों की। तो मैं ये सारी चीज़ें अभी से इसको सिखा रही हूँ।
और हम भी बहुत अच्छे हैं, एकदम मस्त हैं गाइस। और आ, ये है मेरी बड़ी बेटी यशवी नाम है इसका, और आज इनका बर्थडे है।
हैप्पी बर्थडे बोलो, हैप्पी बर्थडे बेबी।
Thank you.
तो आज इसका बर्थडे है और आज है 19 जनवरी।
ठीक सुना आपने, इसकी जो बर्थडे डेट है वो 19 जनवरी है और जो मेरी बेटी है वो 12 ईयर कंप्लीट कर चुकी है और काफ़ी समझदार है, पढ़ने लिखने में बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है और हर काम को एक्साइटमेंट से करती है, बहुत ही अच्छे तरीके से करती है और मेरी सारी बातें भी मानती है, घर को भी संभाल लेती है अच्छे से जब भी मैं बाहर ट्रेनिंग मीटिंग में जाती हूँ तो। और आज सुबह से ही अपने बर्थडे पर ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, तो मैं इसे बिल्कुल भी उदास नहीं करूँगी।
और आज आ, मैं बहुत अच्छे से इसे खुश रखूँगी पूरा दिन। और एकदम कैसी लग रही है आज मैंने इस ना इसे नए कपड़े पहनने को दिए हैं। इसने बोला था mummy नए कपड़े पहना पहनाओ आज मुझे।
Black jeans, black hoodie.
और वैसे ना हमने आ, मैं इसके लिए अलग से वो लेकर आई थी बिंचटर, तो वो शाम को केक काटेगी तब पहनेगी ये। और आज का दिन बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाला है, आज का ब्लॉग बहुत ही शानदार होगा। और अभी देखते हैं खाने में क्या-क्या बनेगा, बट अभी पता नहीं है, कंफर्म नहीं है उनको कि आज क्या बनेगा खाने में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। सुबह से मैं घर के काम साफ़ सफाई में लगी हुई थी और सारे कपड़े भी मैंने हाथों से धो के डाले हैं। जो मेन स्विच है जहाँ पे कपड़े धुलते हैं मशीन में, तो वहाँ का स्विच ख़राब हो गया है, तो मशीन भी नहीं चल रही है वहाँ पे। तो मैंने बाहर को निकाल के बस उसमें सुखा के डाल दिए हैं, बाकी सारे कपड़े मैंने हाथ से ही वॉश कर दिए हैं। और अब मैं करूँगी वीडियो एडिटिंग और फिर बनाऊँगी मैं अपनी गुड़िया के लिए प्यारा प्यारा सा खाना। <laughs> और ये है मेरी किट्टू, ये है मेरी छोटी वाली क्यूटी पाई।
Hi.
कैसी लग रही है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। देखो
बुद्धू से हिले जा रही थी, कैमरा हिल रहा था, उसे इशारा में बता रही थी मत हिल,
<laughs> और इन्होंने भी देखो नए कपड़े पहने हैं। जाना कहीं है नहीं, घर में ही रहना है, लेकिन फिर भी नए कपड़े पहने हैं।
क्योंकि मैंने पहना है।
एक्साइटमेंट इस चीज़ का है कि आज यशवी का बर्थडे है, इसीलिए।
साल में एक बार आता है,
हाँ, और एक ही बार तो आता है, सभी का एक बार आता है, मेरा भी एक ही बार आता है।
तो वही तो मैं कह रही हूँ, इस दिन को एंजॉय करना चाहिए।
और फिर आ गई थी मैं किचन में, तो किचन में आज मैंने बनाए हैं आलू प्याज के भरवा पराठे। स्टफिंग मैंने तैयार कर ली थी, बॉईल करने रख दिए थे सुबह ही आलू, लेकिन आलू तो बॉईल करके रख दिए थे, बट मैं खाना नहीं बना पाई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी ना। तो मैंने बोला था ना आपको अभी पीछे कि मुझे मैंने ना आज ना सारे कपड़े हाथ से ही डाले हैं धो के, तो मैं बहुत ज़्यादा भीग गई थी। साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा की है, आज बर्थडे है तो मेरी बेटी का, और दोनों बेटियों को भी नहला धुला दिया था। और इधर husband भी आ गए थे देखने के लिए क्या बना है क्या नहीं बना है। तो यहाँ पे मैं भरवा पराठे बना रही थी। और आज जो आटा लगाया था ना मैंने, वो आटा मैंने गेहूँ का आटा ही गूँथा था, बट उसमें मैंने अलग से कुछ भी ऐड नहीं किया था, मिक्स नहीं किया था। जैसे कि मैं हमेशा मिक्स करती हूँ मक्का का आटा, तो उसकी वजह से वो आटा जो था ना वो रबड़ की तरह थोड़ा खिंच रहा था, तो मुझे पराठे बने बनाने में ना थोड़ी सी आ, आसानी नहीं हो रही थी और बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी। जो स्टफिंग मैंने आलू की पराठे के अंदर डाली थी वो अच्छे से मतलब रुक नहीं रही थी, तो कहीं ना कहीं आलू जो कि आलू की जो स्टफिंग थी वो बाहर को भाग रही थी, आप देख सकते हैं इसमें। लेकिन फिर भी पराठे बहुत ही यमी और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो पराठों के अंदर बेसिक मसाले तो हैं ही, साथ में हींग अजवाइन भी मैंने इसमें डाला है, थोड़ा ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक भी डाला है और धनिए डाल के बनाई है और बहुत ही अच्छे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं। और मेरी बेटी ने जमकर तारीफ़ की है, बहुत सारे पराठे उसने खाए हैं। और फिर हमने थोड़ी देर आराम करने के बाद फिर हम चले गए थे मार्केट में। जो गिफ्ट मैं कल पसंद करके आई थी बेटी के लिए स्टेशनरी के जो सामान रहता है, तो वो अभी मैं यहाँ पे पैक करा रही हूँ। और इसने स्केच कलर लिए हैं, तो ये काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी जो स्टाइलिश जो वर्ड होते हैं वो इससे लिखे जाते हैं और कलर हैं काफ़ी अच्छे अच्छे, स्केच कलर इनको बोला जाता है, ड्राइंग वाले हैं ये अच्छे वाले। तो फिर आ गए थे हम गिफ्ट लेने के बाद बेकरी पे। तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रही थी यार कौन कौन सा मतलब आज कौन सा केक लूँ, क्योंकि ये जितने भी केक हैं ये सारे जा चुके हैं मेरे घर पे और सेम वही कलर यहाँ पे हैं। तो बस एक कलर का जो केक है जो वाइट वाला है ऊपर, तो ये वाला केक अभी हमारे यहाँ पे नहीं गया है, लेकिन फिर भी मैंने एक बार फिर से कंफर्म किया था जो वहाँ की मैम थी।
वैसे जो केक का
फ्लेवर है वो हमें स्ट्रॉबेरी वाला अच्छा नहीं लगता है, बाकी तो सारे केक हम लोग खा ही लेते हैं। तो हमने यहाँ पे वनीला फ्लेवर लिया है और वनीला फ्लेवर जो है ना वो मेरी बेटी का भी बहुत अच्छा है, उसको भी बहुत ज़्यादा पसंद है। और घर आके देखा तो हमने यशबी ने बहुत सारे गुब्बारे फुला लिए थे, फिर हमने बहुत सारी डेकोरेशन की है।
यही दुआएँ हैं तेरे जन्मदिन पर तुम मुस्कुराते रहो।
एंड फाइनली सारी डेकोरेशन कंप्लीट हो गई थी और लड्डू गोपाल को भी केक के पास में ही बिठा लिया है। एक टॉफ़ी की प्लेट फुल भर रखी है। देखो बच्चा कोई आया नहीं है, रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है क्योंकि हमने किसी को भी इनवाइट नहीं किया था, क्योंकि बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे बर्थडे यशबी का मनाया है। सिर्फ अकेले अकेले ही, हमने किसी को नहीं बुलाया है यहाँ पे। और वैसे ऐसा नहीं है कि हम हमको कोई बुलाता नहीं है, सब बुलाते हैं, बट हमने किसी को नहीं बुलाया है इस बार। तो कोई नहीं, हम अकेले अकेले ही यहाँ पे आज पार्टी बना मना रहे हैं। और अभी जो husband है मेरे, वो थोड़ी सी आ, उनकी थोड़ी सी आ, काम की प्लानिंग वगैरह चल रही थी, किसी से बात चल रही थी कॉल पे, तो इसलिए वो लेट हो रहा था थोड़ा सा। तो हम लोग बिल्कुल तैयार हैं यहाँ पे केक कटिंग करने के लिए, तो बस husband का ही वेट कर रहे थे हम लोग, तो वो अभी काम में लगे हुए हैं। फिर बाद में उन्होंने थोड़ी सी वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा देर कर दी, तो निमिषा बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गई थी, यानी उसे गुस्सा आ रहा था कि पापा ऑलरेडी आपकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है, आप लगातार देर करे जा रहे हो, देर करे जा रहे हो।
यशवी को केक के पास में बैठे बैठे कम से कम 20 से 25 मिनट हो चुके थे
अभी बहुत ज़्यादा वो नाराज़ भी हो रही थी। मैंने कहा बेटा देख कोई बात नहीं, आ, ऐसा तो होता ही है, थोड़ा बहुत वीडियो भी शूट करनी पड़ती है और फ़ोटो भी क्लिक करने पड़ते हैं, क्योंकि ये दिन और ये टाइम बार बार नहीं आता। और इतनी सारी डेकोरेशन की है तो क्या फ़ायदा, खाली केक थोड़ी ना काटना है। तो अभी हम लोग बैठ चुके हैं उसका केक कटिंग के लिए। देखा आपने, केक काटने से पहले भी उसने भगवान से प्रे की है, पता नहीं क्या क्या मांगा है उसने। <laughs> और अभी केक कटिंग यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी मैं भी और मेरी बेटी भी। तो फाइनली यहाँ पे जो मेरे husband हैं वो वीडियो शूट करने में लगे हुए हैं, उन्हें नहीं पता कि पीछे भी कैमरा लगा हुआ है। <laughs> कोई बात नहीं। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है बर्थडे और यहाँ पे जो केक कटिंग है वो हो रही है। तो सबसे पहले उसने केक सिर्फ मुझे ही खिलाया था और कितनी खुश होती है गाइस। देखिए कितनी संस्कारी है ना, आजकल के बच्चे कहाँ ऐसे करते हैं, केक काटने से पहले कहाँ ऐसे प्रे करते हैं, भगवान को thank you बोलते हैं। और देखो वो thank you भी बोलती है। और दूसरा भोग लगाया है उसने लड्डू को मेरे, और फिर उसने खुद से खाया है। और यहाँ पे जो छोटी बहन है उसकी, यानी जो मेरी छोटी बेटी है कल्पना, तो वो भी उसको केक खिला रही है यहाँ पे। और फिर जाऊंगी मैं उसको केक खिलाने। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी मेरे बच्चे खुश होते हैं तो मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और मैं चाहती हूँ कि इन्हें दुनिया की सारी खुशियाँ मिले, मेरी बेटियों को लंबी उम्र मिले और इनको सारी दुनिया की जितनी भी खुशियाँ हैं वो सारी मिले। और वैसे तो बहुत ज़्यादा इच्छाएँ बहुत ज़्यादा हैं, सपने बहुत ज़्यादा हैं मेरी बेटियों के, बहुत बड़े-बड़े सपने हैं। आशा करती हूँ उसके सारे सपने पूरे हो भविष्य में। वैसे तो वो साइकिल मांग रही थी इस बार, क्योंकि पिछले साल जो साइकिल मैंने उसे दी थी तो वो चोर ले गया था, नीचे से निकाल के घर में से ही चोरी हो गई थी वो। बट आगे जितना भी अच्छा होगा, मेरा थोड़ा काम अच्छा चलेगा, तो मैं उसको नेक्स्ट बर्थडे से पहले पहले ही उसको गिफ्ट दे दूँगी साइकिल। तो साइकिल की इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है और बिना साइकिल के वो बहुत ज़्यादा बोर हो जाती है अकेले घर में। और अगर साइकिल उसके पास होती है तो रोड पे थोड़ा निकलती है, बाहर घूमती है तो अच्छा लगता है उसे, बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे थोड़ा गांव जैसा माहौल नहीं है, शहर में एक दूसरे के बच्चों से इतना ज़्यादा मेल भाव नहीं होता है। जो स्कूल की फ्रेंड्स वगैरह हैं उसकी, तो वो सारी दूर दूर है, आस पड़ोस में कोई नहीं है। तो जो बच्चे हैं बहुत ज़्यादा एक दूसरे के घर पे आना जाना बिल्कुल नहीं होता है यहाँ पे, तो ऐसा सब होता है। इसलिए मेरी बेटियाँ जो हैं वो घर में ही रहती हैं। और जो गिफ्ट हमने उसे दिए हैं वो यहाँ पे ओपन कर लिए हैं उसने, क्योंकि एक्साइटेड बहुत ज़्यादा रहती है ना कि उसको गिफ्ट में क्या-क्या मिला है। तो इसने जो ये कलर पेंसिल जो है डोम्स की, तो उसने बड़ा वाला डब्बा मांगा था, तो मैं पेंसिल जो थी कलर वाले वो यही लेकर आई, लेकिन स्केच कलर जो उसने मांगा था सेम वही लेकर आई हूँ। और ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी इनके लिए, क्योंकि ये जो ड्राइंग करती है ना, तो इससे जो स्केच की जो ड्राइंग वो करेगी, जो भी लिखेगी वो स्टाइलिश वर्ड जो होते हैं वो बहुत ही स्टाइलिश इससे लिखे जाते हैं। और वो सर में जो दिखा रही है ना सर को, वो हेयर क्लिप लेकर आई हूँ मैं उसके लिए और दोनों के लिए रबड़ बैंड वगैरह लेकर आई हूँ। तो वो बस आपको दिखा रही है। तो जो हेयर क्लिप है वो जो किट्टू है मेरी, उसने उसको गिफ्ट में ला कर दिए हैं। तो चलिए आज का ब्लॉग कैसा लगा है मेरा आपको, आई होप आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आप कहाँ कहाँ से मेरा ब्लॉग देख रहे हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप अगर हेल्थ से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगी एक बेहतरीन सेहत को पाने में। वेल, मैं भी बता दूँ आपको, मैंने भी अपना टेन के जी वेट लॉस किया है एंड मैं, मेरे जो husband हैं उन्होंने भी अपना ट्वेंटी के जी वेट लॉस किया है ओनली थ्री मंथ में। और ये बहुत ही आसानी से हो जाता है, बट होता कैसे है वो मैं ही सिर्फ आपको बता सकती हूँ। तो आप मुझे कमेंट करिए और मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी इधर से। तो चलिए फैमिली, आज आप अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, मस्त रहिएगा। ये लाइफ हमें एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती है। तो इस लाइफ को बहुत अच्छे से बिताइएगा और अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.